Hello and नमस्ते, welcome to ETC online. आज हम लोग पढ़ने वाले class 12th ncert की poem number 1, my mother at sixty six, मतलब मेरी मदर sixty six की एज में। सो, चलिए बिना देरी के हम लोग स्टार्ट करते हैं चैप्टर का लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन। सबसे पहले हम लोग पढ़ लेते हैं before you read. Ageing is a natural process. Have you ever thought what our elderly parents expect from us? Ageing एक नेचुरल प्रोसेस है। क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि हम लोगों के जो बुजुर्ग पेरेंट्स है वो हमसे क्या उम्मीद करते हैं, क्या हमसे एक्सपेक्ट करते हैं? सो चलिए पोम का लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन हम लोग देख लेते हैं। Driving from my parents' home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me. So यहाँ पे पोइट बोलती है, लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग मैं अपने पेरेंट्स के घर से कोचीन एयरपोर्ट के लिए ड्राइव कर रही थी। I saw my mother beside me, और उसी समय मैंने कार में बैठी हुई अपनी मदर को देखा जो मेरे बिल्कुल बगल में बैठी हुई थी। Doze, open mouthed, her face ashen like that of a corpse and realised with pain that she was as old as she looked. और मैंने अपनी मदर को देखा जो मेरे बिल्कुल बगल में बैठी हुई थी। डोज यानी उबासी लेना, वो उबासी ले रही थी, उनका मुंह एकदम खुला हुआ था और उनका जो चेहरा था वो एकदम पीला पड़ा हुआ था, बिल्कुल एक लाश की तरह। मतलब जैसे लाश होती है जिसके चेहरे पर बिल्कुल भी तेज नहीं होता, एकदम मुरझाया हुआ चेहरा होता है, वैसे मेरी मदर का चेहरा भी एकदम मुरझाया हुआ था, एकदम लाश की तरह। एंड रियलाइज्ड विद पेन, और उसी समय मैंने एक दर्द के साथ में ये रियलाइज किया that she was as old as she looked, कि जितनी बूढ़ी वो मुझे दिख रही है उतनी ही ज़्यादा बूढ़ी वो हो चुकी है। मतलब जितनी बूढ़ी वो मुझे चेहरे से दिखाई दे रही है उतनी ज़्यादा एज उनकी हो चुकी है। But soon put that thought away, लेकिन बहुत जल्दी मैंने उस विचार को अपने दिमाग से दूर हटाने की कोशिश की। And looked out at young trees sprinting, और मैंने बाहर देखा छोटे छोटे पेड़ पौधों को पीछे छूटते हुए, मतलब कार चल रही थी तो छोटे छोटे पेड़ पौधे पीछे छूट रहे थे। The merry children spilling out of their homes, और मैंने बहुत खुशी से झूमते हुए बच्चों को अपने घरों से बाहर निकलते हुए देखा। मतलब जब मैंने अपनी मदर को देखा, अपनी मदर के चेहरे को देखा, तो मैं बहुत ज़्यादा सैड हो गई। सैड इसलिए हो गई क्योंकि मुझे पता चल गया था कि अब मेरी मदर जितनी बूढ़ी दिख रही है उतनी ही ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी है, तो उनके पास अब शायद ज़्यादा टाइम नहीं बचा। ये आइडियाज़ जब मेरे माइंड में आते हैं तो इन आइडियाज़ से मैं परेशान हो जाती हूँ, और इन आइडियाज़ को दूर हटाने के लिए, जैसे हम लोग भी होते हैं किसी तरह के नेगेटिव थॉट्स को दूर हटाने के लिए इधर उधर की चीज़ों पे हम लोग अपना दिमाग लगाते हैं, तो ऐसे ही इस आइडिया को अपने दिमाग से हटाने के लिए मैं कार से बाहर देखने लग गई। बाहर मैंने देखा छोटे छोटे पेड़ पौधे जो कि पीछे छूट रहे थे और बहुत ज़्यादा खुश होकर जो बच्चे अपने घरों से बाहर भाग रहे थे। मतलब मैं पॉजिटिविटी ढूंढ रही थी पेड़ पौधों में, छोटे छोटे बच्चों में, ताकि अपने माइंड से उन निगेटिव आइडियाज़ को बाहर कर सकूं। But after the airport security check, लेकिन एयरपोर्ट की सिक्योरिटी चेक के बाद में, मतलब जैसे एयरपोर्ट पे सिक्योरिटी चेक हो गई, उसके बाद में ऑथर इस तरफ खड़ी हुई है, पोइट इस तरफ खड़ी हुई है और मदर इस तरफ खड़ी हुई है। तो after the airport security check, airport की सिक्योरिटी चेक के बाद में standing a few yards away, अपनी मदर से कुछ यार्ड्स दूर खड़े होकर I looked again at her, मैंने वापस उनके चेहरे की तरफ देखा। Wan pale as a late winter's moon, उनका चेहरा जो कि एकदम कलरलेस हो चुका था, एकदम पीला पड़ा हुआ दिखाई दे रहा था, बिल्कुल लेट विंटर मून की तरह। लेट विंटर मून मतलब जो लेट विंटर मून होता है, जब वो जाता है तो उसकी रोशनी कम पड़ जाती है, मतलब उसका तेज कम हो जाता है। तो जाते समय, मतलब विदा होते समय, अब लेट विंटर मून अब खत्म हो जाएगा। तो ऐसे ही मेरी मदर का चेहरा मुझे दिखाई दे रहा था लेट विंटर मून की तरह, यानी अब धीरे धीरे मदर की चेहरे से तेज कम होता जा रहा था, उनके चेहरे की रोशनी, चमक धीरे धीरे कम होती जा रही थी, जिसका साफ सा मतलब था कि अब उनके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा है। And felt that old familiar ache, ache मतलब होता है दर्द, और ये सारी चीज़ें देखकर मुझे वही पुराना जाना पहचाना दर्द मैंने फील किया। कौन सा दर्द? माई चाइल्डहुड फियर, जो मेरे बचपन का डर था। कौन सा डर था? बचपन में हम सभी लोगों को डर होता है अपनी माँ से अलग होने का डर, तो वो ही डर मेरे अंदर वापस आ गया और वो ही दर्द मेरे अंदर वापस आ गया, मैंने उसी दर्द को वापस से फील किया। But all I said was see you soon amma, all I did was smile and smile and smile. लेकिन सिर्फ मैं इतना ही बोल पाई, मम्मा सी यू सून, मतलब आपसे जल्दी मिलूंगी। मतलब अभी भी जाते जाते भी मेरे मन में यही उम्मीद थी, यही होप थी कि मैं अगली बार जल्दी ही अपनी मम्मा से वापस मिल पाऊंगी। All I did was smile. अब हालांकि अंदर से मैं बहुत ज़्यादा दुखी थी, बहुत ज़्यादा सैड थी, बहुत ज़्यादा पेन फील मुझे हो रहा था, लेकिन ये पेन मैं दिखा तो नहीं सकती थी, इसलिए मैंने सिर्फ जो किया वो था स्माइल, स्माइल और स्माइल। मतलब अपने चेहरे पर मैंने स्माइल बना के रखी, हालांकि मुझे बहुत ज़्यादा पेन फील हो रहा था। और इसी के साथ ये पोम का लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो आई होप पोम का लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन आप लोगों को समझ में आया होगा, साथ ही साथ इंटरेस्टिंग भी लगी होगी। अगर पोम इंटरेस्टिंग लगी है तो इसी तरह के और मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए बने रहिए ETC Online के साथ। नेक्स्ट वीडियोस तक के लिए have a good day, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।